तो यहाँ तक में हम लोगों ने देखा अभी तक बेसिक कॉन्सेप्ट की टाइम एंड वर्क क्या है। टाइम एंड वर्क में बहुत सारा कॉन्सेप्ट आप लोग ये सीख लिए कि अगर ए और बी साथ काम करे, ए बी सी साथ काम करे, ए बी हो बी सी हो, किसी भी तरह का क्वेश्चन हो, हम लोग वो निकाल सकते हैं, उससे एक क्वेश्चन तो रहेगा ही। अब हम लोग आ रहे हैं थोड़ा प्रॉब्लम्स पे, क्या क्या है ध्यान देना। A can do a piece of work in 10 days and B can do it in 15 days. In how many days can A and B working together do it? तो यह लेवल आपका जीडी का है, ये लेवल आपका ग्रुप डी का है, ये सब जगह ये क्वेश्चन आपको मिलेगा। और ये सब क्वेश्चन अगर आया तो आप जवाब एक सेकंड में दोगे, है ना, कि देखे क्या 10 और 15, तो 10 और 15 का एलसीएम 10 से भाग दो, 15 से भाग दो, 5 से कितने बार में? पढ़ने के साथ आंसर दे सकते हो कि नहीं? कितना दिन? 6 दिन। और किरण पब्लिकेशन से मेरा वो बुक आ चुका है Ssc CGL tier 2 का, और उसमें 30 सेट मैंने दिया है, इंग्लिश वाले के लिए भी है, हिंदी वाले के लिए भी है। आप उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। बीच में मैं लाइव में या वीडियो के थ्रू आपको उसका क्लास भी अवेलेबल करवाऊंगा, ठीक है। वो बुक अभी आपको मार्केट में मिल जाएगा, तो आप लोग अपना देख लोगे। यहाँ से मत ढूंढना, यहाँ नहीं मिलेगा। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड, एक किसी काम का 3/4 भाग, देखो पूरा भाग नहीं, 3/4। कुछ तो ऐसे सोचते हैं 3/4 75% होता है, 75% 12। आप कुछ ऐसे कर रहे हैं सर 3 बराबर 12 तो 4 बराबर 16। कुछ लिखते हैं कि 3/4 भाग 12 दिन में, तो एक भाग सर इधर आएगा तो पलट जाएगा, तो 12 गुना 4/3। सिंपल ऐसे सोचो ना सर, 3 बराबर ये 3 बराबर 12 तो 4 बराबर 16 हो गया। यानी और ए अगर ऐसे लिखें 3/4 भाग लिख कितने दिन में? 12 दिन में। तो जिनका जब तक अच्छा नहीं है ऐसे लिख सकते हो। तो ए एक भाग 12 गुना 4/3 मतलब 16 दिन में। बोलो होगा या नहीं होगा? अब ध्यान देना, कि आगे से हम लोग कैसे इसको पढ़ेंगे, तो 3 बराबर 12, 4 बराबर 16। अब ये लिखने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। तो चलो, ए कितने दिन में कर रहा है? 16 दिन में। अब क्या कर रहा है? कार्य का 1/8 भाग कितने दिनों में? अच्छा बताओ, 16 दिन में तो पूरा काम ना, the complete work is finish in 16 days. Question कर रहा नहीं 1/8 भाग, तो इसको 8 से भाग, इससे गुना कर दो, हो गया। अगर कहता नहीं दो काम, तो 16 गुना 2 32 दिन, 3 वर्क 16 3 48, तो ये यहाँ पर रहता 3/8, तो 16 गुना 3/8। तो ऐसे कोई भी क्वेश्चन होगा फ्रैक्शन से घबराना मत, देखने के साथ बता देना, ठीक है। और ये सब क्वेश्चन आपका MTS, CHSL सब लोग ध्यान में रखना, railway GD। अगला क्वेश्चन हम लोग देखें, अगला क्वेश्चन है ये कि A can finish a work in 9 days और B is 50% more efficient than A। कौन ज्यादा एफिशिएंट है? पढ़ो, अरे यार ठीक से पढ़ो। जब हमको यही नहीं मालूम कि कार्य क्षमता सर का ज्यादा है कि तुम्हारा, तो सर को लगा 10 दिन आपने लिए सोचते रहोगे। हम कहेंगे एक आदमी को 10 दिन, एक आदमी को 15 दिन, और कार्य क्षमता सर का ज्यादा है, मतलब एक आदमी को कितना दिन? 10 दिन, और एक आदमी को किसकी कार्य क्षमता ज्यादा है? सर के, तो सर को लगेगा 15 दिन। तो ये यार ये समझोगे ना, हाँ, कि जिसकी क्षमता ज्यादा उसको समय, और जिसकी कार्य क्षमता कम, आलसी आदमी। अच्छा बताओ, आलसी आदमी वो भी तो आदमी है, जन्म लेवे किया होगा, Ssc इस जन्म में निकालेगा? हाँ? हम सो भी ले, रात भर सोते रहे, हम घूमते रहे और हम चुपचाप डल जैसा बैठे रहे, उसका कुछ होगा? हाँ, जबरदस्ती लड़की रहेगी तो गार्जियन कहीं ठेल ठाल के शादी उदी करा देगा, यही ना होगा। तो लड़की सब ज्यादा तेज रहती है, या तो पहले से बदमाश बन के रहो तो हस्बैंड कमाएगा उसका पैसा भी पॉकेट में, सासू माँ भी पॉकेट में, या तो बदमाश बन के रहो, या सीधा बन के रहोगे ना तो तुमको जीने का हक नहीं है, या तो तेजे बन जाओ, पढ़ करके जॉब ले लो, है ना। क्यों? उसके बाद तो सासू माँ बोले पोछा मारो, ये साफ करो, वो साफ करो, लगेगा कि काश उसी समय ज्यादा मेहनत कर लिए रहते तो आज ये हाल नहीं रहता। तो बदमाशे बन जाओ। तो तुम लोगों के लिए तो तब भी ठीक है कि बदमाश बन जाएंगे, तो ये सब क्या करेगा? हाँ, ये बदमाशों बनेगा तो क्या करेगा? कमा के लाएगा तो इधर ना देगा।
चलो, ए 9 दिन में कर सकता है, बी ए से 50% अधिक है, तो बी को उसी काम को करने में कितना दिन लगेगा? देखो ऐसे क्वेश्चन को हम लोग ऐसे लिखते हैं। देखो ए की कार्य क्षमता 50% अधिक है, तो बी अगर 100 आदमी के बराबर, तो ए कितने आदमी के बराबर? 150। मान लो ये 100 आदमी, इसकी क्षमता ज्यादा है, मतलब इसका पावर ज्यादा है, ये 100 आदमी उल्टा लिख दिए हैं, बी 50% मोर है। अच्छा, ए अगर 100 तो ये कितना? 150। समझ में आया कि नहीं आया? बी is इतना मोर है, किसी काम को इतना, बी ए से 50% अधिक कुशल है। अब किसका टाइम दिया है? ए को 9 दिन लगता है, ये 100 आदमी के बराबर है तो 9 दिन, तो ये 150 आदमी के बराबर है तो कितना दिन? बोलो, समझ में आया कि नहीं आया? ये कितने आदमी के बराबर था? 100 आदमी के बराबर है। एफिशिएंसी मैन पावर सोच लो, ये कितने आदमी के बराबर, और ये इसको अगर 9 दिन टाइम लगता है तो इसको कितना दिन टाइम लगेगा? तो 100 है तो 9, तो 150 है तो कोई प्रॉब्लम? अगले ये कट जाएगा कि 50 गुना 3, 50 से ये 2, 3 से ये 3 बार में 3 दुना 6 दिन, 6 में 6 हो तो टिक लगा दो। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े। अगला क्वेश्चन है ये 2/5 भाग 10 दिन में। कुछ लोग तो मन में अब सोचना शुरू किए होंगे कि 2 बराबर 10 तो 5 बराबर 25, हाँ या ना? 2 का 5 गुना तो 5 का 5 गुना, तो ऐसे लिख दे क्या कि ए को कितना दिन? 25 दिन। अब बताओ बी उसी काम का 1/3 भाग 5 दिन में, 1/3 5 दिन में, तो पूरा काम कैसे पढ़ेंगे? 1 बराबर 5 तो 3 बराबर 15। अब आगे देखो, दोनों ए और बी दोनों मिलकर कितने दिन में कर सकते हैं बताओ? 25 और 20 का एलसीएम, 25 से कितने बार में? 3 बार में, 15 से 5 बार में, 75/8, 8 से भाग दो, 8 9.3 बटा, खोजिए अगर आंसर है तो टिक लगाइए। और देखो कि ऐसे ऐसे क्वेश्चन कितने आसानी से बन रहा है। हम आपको बहुत सारा वैसा ट्रिक नहीं दे रहे हैं जहां आप फंसो, मैं उसी रास्ते लेकर चल रहा हूं कि कोई आप एकदम जीरो हो तो भी आपका maths अच्छा हो जाए। इसके बाद भी नहीं अच्छा कर रहे हो तो वीडियो को बार बार पलट करके देखने का काम करो, ठीक है।
और जिसको गुस्सा उस्सा आए मेरे पे, डांट दे तो बस निकलो क्लास से, पूरे गुस्से में जाओ, कुछ अच्छा सा नाश्ता वास्ता ले करके ला करके मेरे को ला के दे दो, गुस्सा ठंडा हो जाएगा। नहीं एकदम, इसलिए गुस्सा चढ़ाओ। और मैं कोशिश करूंगा कि हर क्लास में आपको गुस्सा आए, लेकिन सब एक के बार में लेके आओगे तो गड़बड़ होगा, बांट लेना <laughs> क्या तुम आज नहीं, आज हम लेके जाएंगे। चलो अगला क्वेश्चन 6। अच्छा, लोन लेकर के नाश्ता लाएगी? अच्छा चलो पढ़ो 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 पढ़ो, समझ गए। A is twice as fast as B। A जो है B से 2 गुना तेज है, यानी A की क्षमता 2 गुनी है। A और B एक काम को 28 दिन में, तो ऐसे लिख लें क्या, A की कार्य क्षमता B से 2 गुनी है, A और B है, तो B अगर 1 है तो 1 A 2 होगा। और ये क्या है, कार्य क्षमता, ये क्या है, एफिशिएंसी। क्या है, कार्य क्षमता, एफिशिएंसी। किसका ज्यादा है, A double है। अब देखो फिर क्या कह रहा है, together can do a piece of work in 20। Together मतलब एक साथ, मतलब ये 2 आदमी है और ये एक आदमी, तो एक साथ कितना आदमी, तो 2 और 1 3 आदमी। तो जब ये 3 आदमी हो गए, 2 और 1 3, तो कितना दिन समय लग रहा है, 28 दिन। बोलो यहां तक कोई प्रॉब्लम? No sir. तो 28 दिन। तो find how long A alone would take to do the work. A alone, A को अकेला कितना समय। अब ध्यान दो, ए कितने आदमी के बराबर है, तो कह रहा है कि 2 है तो कितना दिन। फिर से समझोगे, ए 2 गुना तेज है, बी की क्षमता 1, तो ए की क्षमता 2। टुगेदर, टुगेदर मतलब दोनों मिलकर किसी काम को 28 दिन में, तो ये 2 और 1 3 है तो 28 दिन, 3 है तो 28 दिन। तो कह रहा A alone in how many days, A तो 2 के बराबर है, कितना दिन, तो सर 2 से 14 बार में कटा, 14 तिया 42। अच्छा आप बताएंगे, अगर रहता B alone in how many days, सब लोग अच्छे से सुनो, बी अकेला कितने दिन में, तो सर दोनों मिलकर यानी 2 जोड़ 1 है, 3 है तो 28 दिन, ऐसे लिखते। तो बी अलोन तो 1 है तो कितना दिन, समझ में आ रहा है? This one is B but this is not given in question, ये क्वेश्चन नहीं है।
तो ये आप क्योंकि अब ये कट कर रहे हैं तो ऐसे में अगर ये होगा दिक्कत होगा कि सर क्यों काट दिए थे, तो वीडियो में तो अवेलेबल मेरा साउंड रहेगा ही, वहां से आप देख सकते हो कि सर ने ऐसा क्यों बोला था। देखो इसके बाद कैसे एग्जाम का क्वेश्चन छूटता है। मैं ये सब कराने के बाद प्रीवियस या अभी तक का सारा क्वेश्चन आपको बताऊंगा कि कैसे देखने के साथ आप बना सकते हो। ठीक है, चले हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है ये, पढ़िए। ए और B can finish a work in 30 दिन, बी और सी 40 दिन, सी और ए 60 दिन। How long will they take? बहुत खुश हो गए होंगे नहीं? क्या लिख सकते हैं बोलो? ए प्लस बी कितना दिन है? 30 दिन। और बताओ बी और सी कितना है? 40 दिन। और बताइए सी और ए कितना है? बोलो 60 दिन। अब क्वेश्चन क्या करा, तीनों मिलकर ये पूछ रहा है ये। अब अगर तीनों है तो दो दो बार रहे हैं कि नहीं? ए कितनी बार, बी, सी। तो एक बार मैंने क्या बताया, इसके लिए आप बराबर के दूसरे साइड ही दो लिख दो, है ना, यहां नहीं उधर ही दो लिख दो। दो क्यों लिखा? क्योंकि ये लोग दो दो बार थे। तो देखो 30 40 60 का एलसीएम, 30 से 4, 40 से 60 से, अब बताओ 120 गुना 2 240 बटा 9 कटेगा, 3 से 3, 3 से ये 80, 26.2 बटा 3। बोलिए कोई प्रॉब्लम? टाइम खत्म हो गया जी। तो आज के क्लास को